Hello dear students, this is class 7, subject science, chapter 10, Respirations in organism. जो हमने लास्ट क्लास में स्टडी किया था, जो जीव में श्वसन के बारे में हमने पढ़ा था, जिसमें हमने why do we respire, जो हमने रिस्पायर के बारे में पढ़ा था, इसमें हमने एरोबेरिक रिस्पायर्स क्या होता है, एन एन एरोबेरिक रेस्पिरेशंस क्या होता है, इसके बारे में हमने आपको बताया था डिटेल्स, ब्रीथिंग पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे 10.3 how do we breathe, जो हम सांस कैसे लेते हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। Let us now learn about the mechanism of breathing. Normally we take an air through sorry through our nostrils. आइए हम श्वसन की क्रियाविधि जानें। सामान्यतः हम अपने जो नथुनों, नास, नासा द्वारा वायु से अंदर लेते हैं। जब हम वायु को अंतः श्वसन द्वारा अंदर लेते हैं तो यह हमारे नथुनों से नासा गुहा में चली जाती है तथा जो नासा गुहा से वायु श्वास नली से होकर हमारे फेफड़ों में जाती है। इसके बाद क्या होता है, when we inhale air it passes through our nostrils into the nasal cavity, जो हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में। From the nasal cavity the air reaches our lungs through the windpipe. Lungs are present in the chest cavity. जो नासा गुहा से वायु श्वास नली से होकर हमारे फेफड़ों में जाती है और फेफड़े वक्ष गुहा में स्थित रहते हैं, होते हैं। आगे हम देखते हैं, during inhalation ribs move up and outwards and diaphragm moves down. This movement increases space in our chest cavity and air rushes into the lungs. The lungs get filled with air. During exhalation, ribs move down and inward while diaphragm moves up to its former position. This reduces, reduces the size of the chest cavity and air is pushed out of the lungs.
इसके बाद हम बात कर रहे हैं जो अंतः श्वसन के समय पसलियाँ ऊपर और बाहर की ओर जब गति करते हैं तो जो डायाफ्रामा होता है, डायाफ्रामा ये नीचे की ओर गति करता है। यह गति हमारे वृक्ष, जो वक्ष गुहा के आयतन को बढ़ा देती है और वायु फेफड़ों में आ जाती है और फेफड़े वायु से भर जाते हैं। इसके बाद के समय पसलियाँ नीचे और अंदर की ओर आ जाती हैं, जबकि जो डायाफ्रामा ऊपर की ओर अपनी पूर्व स्थिति में आ जाता है। इससे वक्ष गुहा का आयतन कम हो जाता है। इस कारण वायु फेफड़ों से बाहर धकेल दी जाती है। आप पिक्चर्स में देख सकते हैं जो नसल पैसेज है, यहाँ से हम कैसे सांस लेते हैं, कैसे हमारे लंग्स में पहुँचती है, ये सभी हम पिक्चर में देख सकते हैं। इसमें जो ओरल कैविटी दिखाई दे रही है आपको, जो मुख गुहा द्वारा हम लेते हैं और डिटेल्स में हम समझते हैं इसको। After having learned that during breathing there are changes in the size of the chest cavity, children got involved in the chest expansion competition. Everyone was boasting that she he could expand it the maximum. However, do, doing this activity in the class with your classmates. यह जान लेने के बाद कि श्वसन के दौरान वक्ष गुहा के आमाप में परिवर्तन होते हैं। जैसे बच्चे सीना वक्ष फुलाने की स्पर्धा में व्यस्त हो गए। प्रत्येक यह दावा कर रहा था कि यह दावा कर रहा था कि वह सीने की को सबसे अधिक फुला सकता है या सकती है। क्यों ना आप भी इस क्रियाकलाप को कक्षा में अपने सहपाठियों के साथ करें। ये आपने भी प्रैक्टिकली करना है इसको। आगे हम देखते हैं एक्टिविटी 10.4। 10.4 में जो दिया गया इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। इसमें आपने करना है, देखिए, take a deep breath, measure the size of the chest with a measuring tape and record your observation in table 10.2। सबसे पहले एक गहरी सांस लीजिए, किसी मापन फीते से वक्ष का आमाप लीजिए, चेस्ट का आमाप लीजिए। इस माप को आपने टेबल 10.2 में नोट करना है। जो टेबल आपको दी है 10.2, इसमें नोट करना है।
पुनः विस्तारित होने पर वक्ष का माप लीजिए, बताइए कि किस सहपाठी ने अधिकतम विस्तार दिखाया है। ये आप टेबल 10.2 में शो करेंगे। यहाँ आपको दिखाई दे रहा है 10.2, इसमें नेम ऑफ द क्लासमेट्स के नेम लिखोगे आप, size of the chest during inhalation and during exhalation. जब आप सांस अंदर को ले रहे हो तब आपकी चेस्ट कितनी आ रही है और बाहर को ले रहे हो तब कितनी आ रही है, डिफरेंस इन साइज और इनके बीच में डिफरेंस आपने नोट डाउन करना है। एक्टिविटी 10.5 में जो कहा गया है ये देखते हैं हम। Take a white plastic bottle, remove the bottom, get a Y shaped glass और plastic tube, make a hole in the lid so that the tube may pass through it. Plastic की चौड़े मुंह वाली एक बोतल लीजिए, इसके पैंदे को काटकर अलग कर दीजिए। इसके बाद वाई के आकार की कांच अथवा प्लास्टिक की एक नली लीजिए। इसके बाद आपने करना है make a hole in the lid so that the tube may pass through it. To the fork end of the tube fix two deflated balloons. Introduce the tube into the bottles as shown in figure 10.7. Now cap the bottle, seal it to make it air light, airtight. To the open base of the bottle, tie a thin rubber or plastic sheet using a large rubber band. इसके बाद अपनी नली को जो फिगर 10.7 के अनुसार बोतल में लगा लेना है। अब बोतल का ढक्कन लगा दीजिए तथा उसे इस प्रकार सील बंद कर दीजिए कि वह वायुरुद्ध हो जाए और बोतल के खुले पैंदे पर रबड़ अथवा प्लास्टिक की एक पतली सीट तानकर किसी रबर बैंड की सहायता से बांध दीजिए। ये आप देख सकते हैं पिक्चर में ये किया है। इसमें देखिए जैसे प्लास्टिक बोतल लिया है, इसमें बैलून्स लगाए हैं एंड रबर सीट। इसको आप प्लास्टिक की जो बोतल, गुब्बारे, रबर सीट, इसको हम प्रैक्टिकली भी कर सकते हैं कि हम सांस कैसे ले रहे हैं। Model to show mechanism of breathing, इसे हम प्रैक्टिकली भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास हमारी यहाँ तक रहेगी। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे what do we breathe out. अब आउट के बारे में हम आगे स्टडी करेंगे, ब्रीथिंग इन अदर एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे, ब्रीथिंग अंडर वाटर के बारे में पढ़ेंगे, do plant also respire. ये टॉपिक्स हमारे बचे हैं, नेक्स्ट क्लास में हम स्टडी करेंगे।